नमस्कार, स्वागत है आप सबका देखना ज्योतिष ज़रा हट के। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. मंगल का राशि परिवर्तन 6 सितंबर से 22 अक्टूबर कन्या राशि में प्रवेश। मंगल अपनी राशि से अगर हम मेष से जोड़ते हैं तो छठे में आ गए, और अगर हम वृश्चिक से जोड़ते हैं तो एकादश में आ गए। एकादश भाव में कन्या राशि में मंगल का ये बड़ा ट्रांजैक्शन है। मंगल का ट्रांजैक्शन वैसे भी बड़ा होता है, 44-45 दिन का ट्रांजैक्शन होता है। और मंगल जिन दो घरों के स्वामी हैं वो बड़े महत्वपूर्ण होते हैं। एक चर राशि में आता है, एक स्थिर राशि में आता है, मेष और वृश्चिक। क्या असर डालेंगे मेष से लेकर के मीन तक? आपके जीवन में कितना उथल पुथल होगा, कितना दंगल मचेगा, कितना मंगल मचेगा, ये पूरी जानकारी लेकर के उपस्थित है। आइए शुरुआत करते हैं। मंगल का राशि परिवर्तन मेष से मीन तक क्या रहेगा परिणाम। सबसे पहले मेष राशि, आपके सिक्स हाउस में इनका प्रवेश, आपके छठे भाव में इनका प्रवेश है। अष्टमेश होकर के छठे में आए। किताबों के अनुसार तो विपरीत राजयोग है, लेकिन कहीं से भी मेष के लिए सकारात्मक नहीं रहेंगे। भले ही लग्न स्वामी है, लेकिन छठे में आए ना तो पीड़ित अवस्था में आ गए। गुप्त शत्रु हावी होंगे, लेकिन कुछ कर नहीं पाएंगे, ये फायदा है। धन फंस सकता है, रिस्क नहीं लेना है। प्रॉपर्टी के विवाद हो सकते हैं, सावधानी बरतने की आवश्यकता है। पंचम से द्वितीय में आए हैं, ब्रेकअप हो सकता है, प्रेम संबंधों में एग्रेशन आ सकता है। अष्टम से छठे आए हैं, वृश्चिक से छठे आए हैं, अर्थात दाम्पत्य जीवन में बाहरी तत्वों का हस्तक्षेप बढ़ जाएगा। तो चारों तरफ मेष वाले बस सावधानी बरतें, किसी तरह से 22 अक्टूबर का समय काट लें। उपाय हम बताएंगे। वृषभ राशि, पंचम भाव में उपस्थिति है, पंचम भाव में उपस्थिति है, बारहवें के स्वामी होकर के आए हैं। पुराने प्रेमी प्रेमिका के वापस आने की संभावनाएं बनती हैं। अचल संपत्ति का लाभ होता है, धन की स्थिति बढ़ेगी, रुके धन की प्राप्ति जरूर होगी। सप्तमेश होकर के पंचम में आए हैं, सप्तमेश होकर के पंचम में आए हैं, प्रेम विवाह निश्चित है। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर के चांसेस बढ़ सकते हैं, स्त्रियों के अंदर भटकाव की प्रबल संभावना बढ़ सकती है। वृषभ वालों के लिए हो गया। मिथुन राशि, थर्ड हाउस, फोर्थ हाउस में आए हैं, एकादश के स्वामी होकर के फोर्थ हाउस में आए हैं। ये स्थिति थोड़ी सी ठीक ठाक है। संपत्ति विवाद समाप्त होंगे, कोर्ट कचहरी में जीत मिलेगी, बड़ों का सानिध्य मिलेगा, पद प्रतिष्ठा की वृद्धि होगी। दसम भाव पे दृष्टि है इनकी, मित्र दृष्टि है, लिहाजा कार्य क्षेत्र में दबदबा कायम होगा। प्रमोशन की स्थिति बनती है, कंपनी की तरफ से वाहन आदि की प्राप्ति हो सकती है, संभावना प्रबल है। कर्क राशि थर्ड हाउस में, कर्क राशि वालों के लिए परिस्थितियां बहुत फेवरेबल नहीं है। यहां पर उठापटक ज्यादा लग रहा है। तृतीय भाव में इनकी उपस्थिति है, चूंकि योग कारक होते हैं कर्क के लिए, मूल त्रिकोण और केंद्र के स्वामी होते हैं, पंचम और दसम के स्वामी होते हैं। त्रिक भाव में आ गए, अष्टम से अष्टम आ गए, भाग्य में कमी, ब्रेकअप के चांसेस ज्यादा, स्वास्थ्य में गिरावट, पैसे का फंसना, क्रोध की अधिकता, भाई बहनों के साथ विवाद की संभावना प्रबल कर रहे हैं। सिंह राशि आपके लिए भी योग कारक है। आपके लिए ये चतुर्थ और नवम के स्वामी होते हैं। सेकेंड हाउस में आ गए, परिवार में नए मेहमान का आगमन होगा, पैसे की स्थिति अच्छी रहेगी, वाणी में कुछ ओज आएगा, गुस्सा आएगा, क्रोध आएगा, कुछ रिश्ते आपसे दूर होंगे, धन की स्थिति लेकिन ठीक रहेगी। कन्या राशि आपकी राशि पर आ गए हैं, थर्ड हाउस के स्वामी होकर के आए हैं, अष्टम के स्वामी होकर आए। आपके लिए समय बहुत संभलने वाला है। रोग, दोष, बीमारी, ऊपरी प्रभाव, तंत्र आदि की संभावना प्रबल होती है। थोड़ा सा खुद को कंट्रोल करना होगा। गुस्सा एकदम से आएगा, झगड़ा बढ़ सकता है। कोर्ट कचहरी, मुकदमेबाजी, जेल आदि के योग है। अगर कुंडली में ऑलरेडी जेल योग है, दसम छठे का संबंध है, तो सावधान हो जाइएगा। तुला राशि द्वितीय और सप्तम के मालिक होकर के बारहवें में बैठे हैं। दाम्पत्य जीवन में उथल पुथल रहेगा, धन की स्थिति ठीक रहेगी, पढ़ाई में मन लगेगा, पुरानी समस्याओं का हल निकलेगा, दोस्त मददगार साबित होंगे। वृश्चिक राशि, वृश्चिक वालों के लिए छठे के स्वामी और राशि के स्वामी होकर के एकादश भाव में आए हैं। थोड़ी बहुत उठापटक तो रहेगी कार्य क्षेत्र में, प्रेम संबंधों में समस्या आ सकती है, अलगाव के चांसेस बन सकते हैं। विद्यार्थियों को विशेष ध्यान देना होगा। एजुकेशन लोन आदि के लिए विचार कर रहे होंगे तो मिल जाएगा, उसमें दिक्कत नहीं आएगी। कुछ बहुत प्रतीक्षित काम बनेंगे, गुप्त दुश्मनों पर आप हावी रहेंगे।
धनु राशि, आपकी कुंडली में टेंथ हाउस में इनकी उपस्थिति है, पंचम के स्वामी होकर दसम में आए हैं, लिहाजा स्थितियां सुधरेंगी, प्रेम संबंधों में मजबूती आएगी, शादी की वैवाहिक स्थिति में जो रुकावट आ रही थी दूर हो जाएगी, नौकरी में प्रमोशन होगा, वाहन का सुख मिलेगा, जमीन के डिस्प्यूट्स खत्म होंगे, भाई बहनों का सानिध्य मिलेगा। मकर राशि, मकर राशि वालों के लिए चौथे के स्वामी है और एकादश के स्वामी है, उपस्थिति है भाग्य स्थान पर, ठीक ठीक रहेगा। धार्मिक यात्राएं कराएंगे, पैसे से मजबूत करेंगे, रुके काम बना देंगे, कोर्ट कचहरी में जीत दिलाएंगे। लेकिन कुंभ राशि वालों के लिए रुकावट के कारण बन सकते हैं। तीसरे का स्वामी और दसम का स्वामी, कार्य क्षेत्र में एकदम से ब्रेक लगेगा, नौकरी जैसे कोई खाने आएगा, रुपया पैसा फंस सकता है, चीट हो सकते हैं, धोखा मिल सकता है, ध्यान दीजिएगा, आपके लिए बहुत अच्छा समय नहीं है। मीन राशि, द्वितीय के स्वामी है, सप्तम में आए हैं, अष्ट नवम के भी स्वामी है, सप्तम में आए। नाइन्थ और सप्तम का संबंध तो ठीक है, दाम्पत्य जीवन में कोई बहुत बड़ा विवाद नहीं है, कुछ चीजें जो खुल गई थी वो ढक जाएंगी, बाहरी तत्व का जो हस्तक्षेप था दूर हो जाएगा, अलगाव के लिए जो विचार कर रहे थे बहुत इजीली सेटल्ड हो जाएगा, विद्यार्थियों को लाभ होगा, नई जगह एडमिशन होगा, परेशानियां दूर होंगी। मेष से मीन तक ये छोटे में हमने फल बता दिया, बहुत लंबा तो अंत ही नहीं है फलों में, लेकिन लंबो लुआब हमने आपको निष्कर्ष दे दिया कहां संभलना है, कहां फायदा पाना है। प्रयोग क्या है? नहाने के बाद अगर आपको मंगल का अशुभ फल मिल रहा है, नहाने के बाद 3 बार बजरंग बाण का पाठ कर लीजिए, काम खत्म। सात्विक रहिए, बड़ों का आशीर्वाद लीजिए, क्रोध पर नियंत्रण रखिए, गुड़ बैल को खिला सकते हैं, बैल ना मिले तो गौ माता को खिला सकते हैं, बाकी परफेक्ट रहेगा। नॉनवेज नहीं, उंगलियों में पत्थर नहीं, जो लोग मूंगा वगैरह पहने होंगे भैया निकाल के रख दीजिएगा, ये ना सोचिएगा कि व्यक्तिगत तौर पे हम बताएंगे तब आप निकालेंगे, फंस सकते हैं, बस बता दे रहे, इतना इतना ध्यान रखिएगा, फंसेंगे जरूर। मंगल है, ध्यान दीजिएगा। बहुत बहुत आभार आप लोग, शुक्रिया। 10 तारीख को आप लखनऊ में मुलाकात कर सकते हैं, आपका प्यार यूं ही हमारे साथ बनाए रखिएगा, और बनारस भी है 8 तारीख को। नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।